हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और जहां होंगे अपनी पढ़ाई लिखाई को भली प्रकार से कर रहे होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं thyroid ग्लैंड की, जो कि कल के वीडियो के बाद रिमेन टॉपिक था thyroid ग्लैंड। कल हम लोगों ने डिस्कस किया था कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में पिट्यूटरी ग्लैंड को। तो जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखा है वो वीडियो पर प्लेलिस्ट पर जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। और आज का जो टॉपिक है वो है thyroid ग्लैंड। तो फटाफट आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से लोगों के बीच में इसको शेयर करें। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं आज का topic thyroid gland. Actually thyroid gland है क्या? अगर हम बात करें तो thyroid ग्लैंड हमारे नेक रीजन में होती है। कहाँ पर होती है? नेक रीजन में, और ट्रैकिया के दोनों तरफ होती है। ये आप देख पा रहे होगे, ये पोर्शन ट्रैकिया है, ये ट्रैकिया है और ट्रैकिया के दोनों तरफ एक बाइलोब्ड स्ट्रक्चर है, यानी दो लोब बने हुए हैं। ये thyroid ग्लैंड है, ठीक है। कहाँ पर अगर इसकी सिचुएशन की बात करें तो it's located each side of trachea, ठीक है ना। ट्रैकिया के दोनों तरफ जुड़ी होती है और ये बीच में आपस में दो लोब आपस में एक कनेक्टिव टिश्यू के थ्रू जुड़े होते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं इस्थमस। ये दोनों आपस में कनेक्टिव टिश्यू के थ्रू जुड़े होते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं इस्थमस, ठीक है। अब क्या होता है, यह फॉलिकुलर टिश्यू होते हैं इसमें, और फॉलिकुलर टिश्यू जो है वो फॉलिकल सेल से मिलकर बनती हैं, जो टी थ्री और टी फोर क्या करती हैं, हार्मोन सिंथेसाइज करती हैं। तो फटाफट इसको हम लोग लिखना शुरू करते हैं, आप लोग नोट्स बनाना शुरू करें। तो अगर हम बात करें इसके लोकेशन की, अगर इसके लोकेशन की बात करें तो लिखेंगे thyroid ग्लैंड, या लिख सकते हैं it is it is composed of it is composed of two lobes, two lobes, it is composed of two lobes. ये दो लोब्स दिखाई दे रहे हैं आपको। It is composed of two lobes which are located, which are located, which are located, located either side of the trachea, either side of the trachea, trachea, ठीक है। ये बाइलोब स्ट्रक्चर है जो कि आइदर साइड ट्रैकिया के दोनों तरफ इस तरह से लोकेटेड होता है। सेकंड पॉइंट आप लोग नोट करेंगे इसका, सेकंड पॉइंट नोट करेंगे, the lobes are interconnected, the lobes are, the lobes are interconnected, connected by a, अब क्योंकि कनेक्टेड है तो by a connective tissue, connective tissue called called isthmus. ठीक है, ये दोनों ही कनेक्टिव टिश्यू के थ्रू जुड़े होते हैं, जिसको हम लोग इस्थमस बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट करेंगे, नेक्स्ट पॉइंट नोट करते हैं। It is composed of, it is composed of यानी thyroid gland composed of, composed of follicle tissue, follicle tissue, follicle tissue and follicle tissue and stromal tissue, stromal tissue, follicle tissue and stromal tissue. अब ये जो फॉलिकल टिश्यू है ना, बात सुनिएगा, ये जो फॉलिकल टिश्यू है ये एक सेल से मिलकर बनती होती हैं, बनी होती हैं, यानी जो फॉलिकल टिश्यू की सेल्स हैं, ये जो फॉलिकल टिश्यू की सेल्स हैं, इन सेल्स को हम लोग बोलते हैं फॉलिकल सेल्स। क्या बोलते हैं? या फॉलिकल सेल्स बोल सकते हैं, फॉलिकल सेल्स बोल सकते हैं। और ये फॉलिकल सेल्स क्या करते हैं, दो तरीके के हार्मोन रिलीज करते हैं, दो तरीके के हार्मोन रिलीज करते हैं। एक करते हैं ट्रायो आयोडोथायरोक्सिन, क्या बोलते हैं, ट्रायो, ट्रायो आयोडोथायरोक्सिन, ट्रायो आयोडोथायरोक्सिन, जिसको हम लोग ट्राई है तो टी थ्री बोलते हैं। और दूसरा है टेट्रा, टेट्रा आयोडोथायरोक्सिन, जिसको हम लोग टी फोर बोलते हैं। यानी जो टी थ्री और T four enzyme, sorry, T three और टी फोर जो हार्मोन है वो कौन रिलीज करता है, फॉलिकल सेल रिलीज करती हैं। ये फॉलिकल सेल कहाँ से आई हैं, क्योंकि जो हमारी thyroid ग्लैंड है ना, वो किससे मिलकर बनी होती है, वो दो तरीके के टिश्यू से कंपोज होती है। पहला होता है फॉलिकल टिश्यू और दूसरा होता है स्ट्रोमल टिश्यू। फॉलिकल टिश्यू की जो सेल्स हैं जिनको हम लोग बोलते हैं फॉलिकल सेल्स, वो ट्रायोआयोडोथायरोक्सिन और टेट्राआयोडोथायरोक्सिन क्या अगर रिलीज करती हैं हार्मोन, यानी टी थ्री और टी फोर हार्मोन रिलीज करती हैं। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको नोट कर लीजिए। ठीक है, चलिए मैं इसको इरेज करता हूं, मैं इसको इरेज करता हूं। अब बात करते हैं आयोडीन की, बात करते हैं आयोडीन की। जो आयोडीन है, आयोडीन है वो बहुत ही ज़्यादा इसेंशियल है for the synthesis of thyroid hormone, ठीक है ना। आयोडीन क्या है, बहुत ज़्यादा इसेंशियल है thyroid हार्मोन के लिए। अगर आयोडीन हमारी डाइट में कम होगा, अगर आयोडीन हमारी डाइट में कम होगा तो एक डिजीज हो जाएगी जिसको हम लोग बोलते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म, हाइपोथायरॉयडिज्म, ठीक है। कल हमने डिस्कस किया था, अगर हाइपो वर्ड आता है इसका मतलब कम और हाइपर वर्ड आता है इसका मतलब ज्यादा। अगर आयोडीन हमारी बॉडी में कम होगा तो एक डिजीज हो जाएगी जिसको बोलते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म। और इसमें क्या होती है, ये जो thyroid ग्लैंड है ये फूल जाती है, फूल कर गला मोटा हो जाता है और कॉज करती है ग्वाइटर डिजीज। क्या कॉज करती है? ग्वाइटर डिजीज। ग्वाइटर डिजीज किस कारण होती है? आयोडीन की कमी से। आयोडीन की कमी से क्या होता है? आयोडीन की कमी से क्या हो सकता है? घोंघा, हिंदी में बोलते हैं घोंघा, सॉरी घोंघा नहीं घेंगा, हिंदी में बोलते हैं घेंघा नामक रोग हो जाता है, ग्वाइटर डिजीज, फूल जाती है गर्दन, ठीक है। और इसके बाद अगर इसका हाइपर सिक्रीशन होता है, क्या होता है? अगर इसका हाइपर सिक्रीशन होता है, क्या होता है? हाइपर सिक्रीशन, तो हाइपर सिक्रीशन से क्या होता है? हाइपरथायरॉयडिज्म हो जाता है। और हाइपरथायरॉयडिज्म पे हो जाता है ग्रेव्स डिजीज। क्या हो जाता है? Graves disease, Graves disease. और ग्रेव्स डिजीज में क्या होता है? आईबॉल बाहर आ जाती है। जैसे आप ये फिगर में देख पा रहे होगे कि एक बच्चा है जिसकी आईबॉल बाहर आ गई है और कैसा सुस्त रहता है, ये सब क्या है? ये ग्रेव्स डिजीज के लक्षण हैं। तो अगर हाइपोथायरॉयडिज्म है तो ग्वाइटर डिजीज हो जाता है, हाइपरथायरॉयडिज्म है तो ग्रेव्स डिजीज हो जाता है। तो इस तरीके से ये thyroid ग्लैंड थी जो कि हमारे हाई स्कूल के लिए कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में बहुत इंपॉर्टेंट थी। इसके बाद हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पैराथायरॉयड ग्लैंड का, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको नोट कर लीजिए। P A R A T H Y R O I D, parathyroid gland. अब ये पैराथायरॉयड ग्लैंड कहाँ होती है? तो अगर हम पैराथायरॉयड ग्लैंड की बात करें तो thyroid ग्लैंड के जस्ट पीछे, अगर हम इसको ऐसे पलट देते हैं, thyroid ग्लैंड के जस्ट पीछे इस तरीके से चार ग्लैंड्स होती हैं। ये पैर thyroid ग्लैंड के जस्ट पीछे इस तरीके से चार ग्लैंड्स होती हैं जिनको हम लोग बोलते हैं पैराथायरॉयड, पैराथायरॉयड glands, ठीक है। यानी दो ग्लैंड्स एक लोब में होती हैं और दो ग्लैंड्स दूसरे लोब में होती हैं। फिर से बोल रहे हैं कि जो पैराथायरॉयड ग्लैंड है वो thyroid ग्लैंड के जस्ट पीछे होती हैं, दो ग्लैंड एक लोब पर होती है और दो ग्लैंड दूसरे लोब पर होती हैं, ठीक। तो अब ये क्या करती हैं, ये सिक्रीशन किसका करती हैं बेटा? ये एक हार्मोन होता है, इसको हम लोग पेप्टाइड हार्मोन बोलते हैं, यानी इट रिलीज या secrete, it release peptide hormone, peptide hormone. उस पेप्टाइड हार्मोन का नाम होता है बेटा पैराथायरॉयड हार्मोन। क्या होता है? पैराथायरॉयड हार्मोन।
Parathyroid hormone. ये पेप्टाइड हार्मोन रिलीज करती है, इसका नाम होता है पैराथायराइड हार्मोन। अब बेटा वही बात आती है कि अगर पैराथायराइड का हाइपोसिक्रीशन होगा या हाइपर सिक्रीशन होगा तो क्या होगा। पहले इस पैराथायराइड हार्मोन का फंक्शन क्या है ये आप फंक्शन समझ लीजिए। ये क्या करता है, सॉरी सॉरी ये क्या करता है, ये कैल्शियम, कैल्शियम के सिंथेसिस में हेल्प करता है, ठीक है ना। किसमें हेल्प करता है, कैल्शियम के सिंथेसिस में हेल्प करता है। अब ये इससे क्या होगा, अब अगर बेटा इसका हाइपर या हाइपोसिक्रीशन होगा, अगर इसका हाइपोसिक्रीशन होगा, हाइपोसिक्रीशन होगा तो क्या होगा, हमारी जो बोन्स हैं वो कमजोर हो जाएंगी, हड्डियां कमजोर हो जाएंगी, दांत देर में निकलेंगे, है ना, हड्डियां कमजोर हो जाएंगी, दांत देर में निकलेंगे। लेकिन अगर इसका हाइपर सिक्रीशन होगा, क्या होगा, हाइपर सिक्रीशन होगा तो क्या होगा, हमारी हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी, हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाएंगी। तो यानी अगर हम बात करते हैं पैराथायराइड ग्लैंड की, तो पैराथायराइड ग्लैंड क्या होता है, thyroid ग्लैंड के जस्ट पीछे चार ग्लैंड्स होती हैं जो कि thyroid ग्लैंड के पीछे सिचुएटेड होती हैं। दो यानी जो पेयर में होती हैं, वन पेयर एक लोब में होता है, सेकंड पेयर दूसरे लोब में होता है, इस तरीके से फोर ग्लैंड्स होती हैं। और ये एक पेप्टाइड हार्मोन रिलीज करती हैं जिसको बोलते हैं पैराथायराइड हार्मोन। अब अगर ये पैराथायराइड हार्मोन हाइपोसिक्रीट होगा तो हमारे दांत बाहर देर में निकलेंगे, हड्डियां कमजोर हो जाएंगी। हाइपर सिक्रीशन होगा तो हमारी हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको नोट कर लीजिए। इससे दो डिजीज होती हैं, एक होती है हाइपर कैल्सीमिया, याद रखना, हाइपर कैल्सीमिया सॉरी हाइपोकैल्सीमिया, और दूसरा होता है, दूसरा होता है हाइपरफॉस्फेटेमिया, हाइपर फॉस्फेटेमिया, ठीक है। इस तरीके से होता है अगर इसका सिक्रीशन कम या ज़्यादा होता है हमारे बॉडी में, ब्लड में, तो हाइपर हाइपोकैल्सीमिया और हाइपर फॉस्फेटीमिया, ठीक है। तो अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं थाइमस ग्लैंड को। तो अगर हम थाइमस ग्लैंड को देखते हैं तो थाइमस ग्लैंड क्या है, एक तरीके से लोबुलर स्ट्रक्चर है जो कि कहाँ पर होता है, <clears throat> it situated या it is located between the lungs. किसके बीच में, लंग्स के बीच में, लंग्स के बीच में सिचुएटेड होता है। एंड बिहाइंड द स्टर्नम। अब ये स्टर्नम क्या है, स्टर्नम को हम लोग चेस्ट बोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, चेस्ट बोन बोलते हैं। बहुत हार्ड होती है, हार्डेस्ट बोन है, इसलिए क्या होता है कि दोनों लंग्स के बीच में और स्टर्नम के पीछे सिचुएटेड होती है। It play a major role in development of immune system. ये एक इम्यून सिस्टम में बहुत बड़ा रोल अपना प्ले करती है, बिकॉज एक ये हार्मोन सिक्रीट करती है जिसका नाम होता है थाइमोसिन्स। क्या होता है, थाइमोसिन्स। और ये थाइमोसिन्स क्या करता है, टी फोर लिम्फोसाइट सेल के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। वही लिखा हुआ है, यानी <clears throat> It is, it secrete thymosins hormones का नाम याद रखना। It play the major role in the formation of T lymphocytes cell या टी फोर लिम्फोसाइट्स बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं इसको हम लोग बोल सकते हैं टी फोर लिम्फोसाइट्स सेल या टी लिम्फोसाइट्स सेल, ठीक। अब टी थ्री टी फोर होती है लिम्फोसाइट्स। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ये जो थाइमस ग्लैंड है, ये थाइमस ग्लैंड क्या होती है, जैसे ही ओल्ड एज आना शुरू होती है, ओल्ड एज आना शुरू होती है, ये अपने आप को डिजनरेट करने लगती है, यानी धीमे धीमे ख़त्म करने लगती है। और ख़त्म जब ये ख़त्म करने लगती है तो थाइमोसिन्स का जो सिक्रीशन है वो भी कम हो जाता है। और इसीलिए क्या होता है, जो ओल्ड पर्सन है उनमें क्या होता है, इमो इम्यून रिस्पॉन्स बहुत वीक हो जाता है। वही बात है, it is degenerate in the old age, so the immune response in the old person very weak, ठीक है। इसलिए क्या होता है, जो इम्यून रिस्पॉन्स होता है ओल्ड पर्सन में वो क्या हो जाता है, बहुत वीक हो जाता है। इसलिए ध्यान रखना, ये थाइमोसिन्स नामक hormones सिक्रीट करती है, वो थाइमोसिन्स टी लिम्फोसाइट्स के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। ओल्ड एज में क्या होता है, ये ऑटोमेटिकली डिजनरेट हो जाती है, इसलिए थाइमोसिन्स कम सिक्रीट होता है, इसलिए ओल्ड एज में जो इम्यून रिस्पॉन्स है बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इसका नोट्स बना लीजिए। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं adrenal gland को, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, जो कि बोर्ड पेपर में काफ़ी बार पूछी गई है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और adrenal gland को कंप्लीट करिएगा। आप इसको नोट कर लीजिए। तो अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं adrenal glands के बारे में। अब ये adrenal gland क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट endocrine ग्लैंड है, जो कि हमारी किडनी के एंटीरियर पोर्शन पर सिचुएटेड होती है। आपने किडनी का फिगर देखा होगा, किडनी के फिगर के ऊपर एक ग्लैंड, टोपी के आकार की ग्लैंड होती है। जैसा आप ये फिगर में देख पा रहे हो कि किडनी के ऊपर एक टोपी के आकार की ग्लैंड है, जो कि adrenal gland है। अब adrenal gland इस तरह से दिखती है, हमने उस adrenal gland को खोल दिया है और इस तरह से दिख रही है। इस adrenal gland के दो पार्ट हैं, ठीक है ना। तो जो सब बाहर वाला पार्ट है, जिस तरह किडनी का बाहर वाला पार्ट कॉर्टेक्स होता है और अंदर वाला पार्ट मेड्यूला होता है, उसी तरह adrenal gland का जो बाहर वाला पार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं एड्रिनल, एड्रिनल कॉर्टेक्स, ठीक। और जो अंदर वाला पार्ट है उसको हम लोग बोलते हैं एड्रिनल मेड्यूला, मेड्यूला। क्योंकि हाई स्कूल में पिक्चर स्टडी भी आती है, सीबीएसई में पिक्चर स्टडी भी आती है, फिगर ड्रॉ करने को भी आता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी हमें इंपॉर्टेंट फिगर दिखते हैं मैं उनको ड्रॉ करके, उनको लेबलिंग करके जरूर बताता हूँ। तो बाहर वाला पार्ट है एड्रिनल कॉर्टेक्स और अंदर वाला पार्ट है एड्रिनल मेड्यूला। अब अगर हम बात करते हैं कि ये कितनी होती हैं, तो in human body one pair of adrenal glands are present, यानी कितनी होती हैं, एक पेयर यानी एक जोड़ी adrenal ग्लैंड होती हैं, ठीक है, one pair of adrenal glands, ठीक। अब it composed of two tissue, ये क्या करती हैं, ये दो प्रकार के टिश्यूज से मिलकर बनती हैं। वो कौन कौन से टिश्यूज हैं? पहला टिश्यू है एड्रिनल मेड्यूला ये, और दूसरा टिश्यू है एड्रिनल कॉर्टेक्स, ठीक। अब अगर हम एड्रिनल कॉर्टेक्स की बात करें या एड्रिनल मेड्यूला की बात करें तो इनसे कौन कौन से हार्मोन सिक्रीट होते हैं वो हमको देखना है। तो अगर हम एड्रिनल मेड्यूला की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, एड्रिनल मेड्यूला की बात करते हैं, तो इस एड्रिनल मेड्यूला से दो तरीके के हार्मोन सिक्रीट होते हैं। पहला हार्मोन है एड्रिनलिन, पहला हार्मोन है एड्रीनेलिन और दूसरा हार्मोन है नॉन एड्रीनेलिन, ठीक है। पहला हार्मोन है एड्रीनेलिन और दूसरा है नॉन एड्रीनेलिन। बेटा दोनों को ही हम लोग बोलते हैं इमरजेंसी हार्मोन। इन दोनों hormones को ही हम बोलते हैं क्या, इमरजेंसी हार्मोन। क्यों बोलते हैं इमरजेंसी हार्मोन, इसके बारे में भी हम बताते हैं। ये दोनों ही हैं इमरजेंसी हार्मोन, इमरजेंसी हार्मोन, क्योंकि बेटा ये क्या होता है, ये इमरजेंसी के समय स्ट्रेस क्या करते हैं, जब, जब कोई इमरजेंसी आती है हमारे पास, जैसे हम किसी ऐसे एडवर्स कंडीशन में फंस जाते हैं, वहाँ पर ये हार्मोन क्या करता है, हमारी आईबॉल को बड़ी कर देता है, ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है। ये जो रोए खड़े होते हैं ये भी इन्हीं की वजह से होते हैं। इसीलिए इस हार्मोन को एक और हार्मोन के नाम से जानते हैं fight, F I G H T, fight, और flight, F R I G H T, fight और फ्लाइट हार्मोन। अगर कोई पूछे कि फाइट और फ्लाइट हार्मोन क्या है, तो बेटा वो एड्रेनलिन हार्मोन है। क्यों है? क्योंकि बेटा ये इमरजेंसी के समय हमारे बॉडी में रिलीज होता है और हमको आ, मतलब बेहोश होने से, फेंट होने से बचाता है, ठीक है। तो दो तरह के हार्मोन रिलीज होते हैं, कहाँ से? एड्रिनल मेड्यूला से। पहला होता है एड्रेनलिन हार्मोन, दूसरा है नॉन एड्रेनलिन हार्मोन। इसको हम लोग इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि यही क्या करता है, हमारे रोए खड़े कर देता है, हमारे आंखों को बड़े कर देता है, ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है, साथ साथ फाइट और फ्लाइट हार्मोन भी कहते हैं। कब? जब हम किसी इमरजेंसी कंडीशन में फंसे होते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें एड्रिनल कॉर्टेक्स की, तो बेटा एड्रिनल कॉर्टेक्स से बहुत सारे हार्मोन सिक्रीट होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा। एड्रिनल कॉर्टेक्स से बहुत सारे हार्मोन सिक्रीट होते हैं, इसलिए उन सभी hormones को एक साथ बोला जाता है कॉर्टिकॉइड्स। क्या बोला जाता है? कॉर्टिकॉइड्स, कॉर्टिकॉइड्स, कॉर्टिकॉइड्स बोला जाता है इसको, ठीक है, कॉर्टिकॉइड्स बोला जाता है, सॉरी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, कॉर्टिकॉइड्स बोला जाता है। अब इनमें बहुत सारे हार्मोन सिक्रीट होते हैं, इसलिए इसको कॉर्टिकॉइड्स बोलते हैं। अब इनमें से जो हार्मोन ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में हेल्प कर रहा है, अब अगर जो हार्मोन ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में हेल्प कर रहा है, ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में मेटाबॉलिज्म में हेल्प कर रहा है, उसको बेटा बोलते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। और हमने इससे पहले वाले वीडियो में इसी को पूछा था कि ये कहाँ से सिक्रीट होता है, तो कमेंट करके आप लोगों को बताना था बेटा ये एड्रिनल कॉर्टेक्स से सिक्रीट होता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, जो कि ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है। अब यही कॉर्टिकॉइड्स जो कि क्या करते हैं, हमारे अंदर मिनरल्स और इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करते हैं। किसको? मिनरल्स, मिनरल्स और इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करते हैं, उन्हीं को हम लोग बोलते हैं मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। क्या बोलते हैं? मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। ठीक है, यानी एक चीज समझ में आ गई कि जो एड्रिनल कॉर्टेक्स है उससे बहुत सारे हार्मोन सिक्रीट होते हैं जिनको हम लोग कॉर्टिकॉइड्स कहते हैं। अब अगर एड्रिनल कॉर्टेक्स से जो कि ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में हेल्प कर रहा है उसको हम लोग बोलते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, और जो कि मिनरल और वाटर के, मिनरल और इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस कर रहा है उसको हम लोग बोलते हैं मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। होगा क्या अगर एड्रिनल कॉर्टेक्स कम सिक्रीट होगा? अगर एड्रिनल कॉर्टेक्स कम सिक्रीट होगा तो ग्लूकोज का क्या होगा, मेटाबॉलिज्म अच्छी तरीके से नहीं हो पाएगा, और एक डिजीज होती है जिसको बोलते हैं एडिसन्स डिजीज। क्या बोलते हैं? एडिसन्स डिजीज। तो बोल सकते हैं कि एड्रिनल कॉर्टेक्स के हाइपोसिक्रीशन से, क्या हाइपोसिक्रीशन से एक डिजीज होती है और उस डिजीज का नाम है एडिसन्स डिजीज। कौन सा नाम है? एडिसन्स डिजीज, एडिसन्स डिसीज। ठीक है ना। कब? जब ये एड्रिनल कॉर्टेक्स हाइपोसिक्रीट होगा तो एक डिजीज होगी जिसका नाम है एडिसन्स, एडिसन्स डिजीज। इसके अलावा क्या होता है कि इससे कुछ एंड्रोजेनिक, इससे कुछ एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड भी सिक्रीट होते हैं। किससे? एड्रिनल कॉर्टेक्स से। एड्रिनल कॉर्टेक्स से कुछ एंड्रोजेनिक, एंड्रोजेनिक किससे? एड्रिनल कॉर्टेक्स से कुछ एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड, स्टेरॉइड्स भी सिक्रीट होते हैं। ये स्टेरॉइड्स क्या करते हैं? हेयर ग्रोथ को, हेयर ग्रोथ को क्या करते हैं? बैलेंस करते हैं। कब? प्यूबर्टी एज में। प्यूबर्टी एज में जो प्यूबिक एरिया में हेयर निकलते हैं, हमारे फेस पर हेयर निकलते हैं, उनके लिए रिस्पॉन्स होते हैं। कभी-कभी क्या होता है, फीमेल्स में हेयर ग्रोथ बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि उनमें जो एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड है वो adrenal ग्लैंड से ज़्यादा सिक्रीट होने लगता है, इसलिए उनके फेस पर, उनके फोरहेड पर, उनके चिन पर क्या होता है, हेयर ग्रोथ होने लगता है। उसका रीज़न भी यही है। तो इस एड्रिनल कॉर्टेक्स से एक एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड भी सिक्रीट होता है जो कि हमारे हेयर ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है एट द प्यूबर्टी एज. कब? प्यूबिक हेयर निकलते हैं, जो फेस पर हेयर निकलते हैं वो इसी के थ्रू निकलते हैं। इस तरीके से इस वीडियो में हम लोगों ने Thyroid, parathyroid, thymus और adrenal gland को कंप्लीट कर लिया है। इस तरीके से हमने काफ़ी कुछ केमिकल कोऑर्डिनेशन का अप्रॉक्सीमेटली 75% टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो आप अपने दोस्तों में इसको ज़रूर शेयर करें और साथ-साथ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपके लिए कैसा रहा। धन्यवाद।